Hello and welcome everyone. आज हम बात करेंगे Watershed के बारे में। Watershed क्या है, इसके क्या Components हैं, इम्पोर्टेंस क्या है Watershed Management के, और बेसिकली Watershed का मतलब क्या होता है। इसके अलावा डिफरेंट स्कीम्स जो कि Watershed से रिलेटेड है, इन सब पॉइंट्स के बारे में हम आज के इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आता है Watershed एक्चुअल में है क्या। तो देखो, इसका नाम ही इंडिकेट कर रहा है। Watershed को अगर हम स्मॉल वर्ड्स में तोड़ें तो ये बनेगा वाटर प्लस शेड, यानी कि जहाँ जहाँ से वाटर फ्लो हो रहा है उस पाथवे को हम बोलते हैं Watershed. इस Watershed जो टर्म है इसको सबसे पहले 1920 में यानी कि 1920 में यूज़ किया था वाटर की बाउंड्रीज को डिफाइन करने के लिए। इसलिए हम बोल सकते हैं, देखो Watershed कोई एक चैनल नहीं है जहाँ से पानी मूव करता है। सपोज आप यहाँ, यहाँ से इसका मतलब समझ सकते हैं, जैसे कि सपोज, आ, किसी भी पर्टिकुलर एरिया से इस जगह से पानी आ रहा है, इस जगह से पानी आ रहा है, इस जगह से पानी आ रहा है, ये सारे आउटलेट्स हैं जहाँ से पानी, आ, फ्लो हो रहा है, और ये सारे जो पानी के चैनल्स हैं या फिर ये ज-, ये जो स्ट्रीम्स बन रही हैं पानी की, ये सारी एक कॉमन आउटलेट यानी कि यहाँ पर जाकर ये सारी जो है ये मिल रही हैं यहाँ पर आकर। तो जहाँ पर पानी के निकलने का एक कॉमन आउटलेट होगा और उस कॉमन आउटलेट तक आने में कौन-कौन से पानी के चैनल्स ने कंट्रीब्यूट किया है, उस पूरे एरिया को हम Watershed बोलते हैं। Watershed हम पर्टिकुलरली पीस ऑफ लैंड को बोलते हैं जिसका कि एक कॉमन आउटलेट हो। तो यहाँ से जितनी भी ये पानी की बाउंड्रीज आ रही हैं, ये, इन, ये, ये जो पूरा एरिया है इसको हम बोलते हैं Watershed, जिसका कि एक कॉमन आउटलेट होता है। आपको यही ध्यान में रखना है कि वो जो पानी के स्ट्रीम्स, वो जो धाराएं बन रही हैं, जो चैनल्स बन रहे हैं, उनका एक कॉमन आउटलेट होना चाहिए, उसी को हम बोलते हैं Watershed. अब इसके Definition पे देखें तो इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि Watershed बेसिकली क्या होगा, land area which drains और contribute run off to a common outlet. वो पूरा भूमिगत भाग, वो पूरा लैंड एरिया जहाँ पर कि जो, जहाँ पे पानी जो है वो एक कॉमन आउटलेट के, अ, थ्रू ड्रेन किया जाता है, उसे बेसिकली हम बोलते हैं Watershed. इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है कि जो Watershed है उसे हम जियो हाइड्रो, हाइड्रोलॉजिकल यूनिट के नाम से जानते हैं। बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि Watershed is which one of the following unit, तो जियो हाइड्रोलॉजिकल यूनिट होती है Watershed. Watershed is thus the land and water area which contribute runoff to a common point, जिसका एक कॉमन आउटलेट होता है, उस पूरे लैंड एरिया को हम बोलते हैं Watershed. इस डायग्राम के थ्रू आप अच्छे से समझ सकते हैं।
नेक्स्ट आता है कि वाटरशेड टेक्नोलॉजी जो है उसे बेसिकली रेनफेड एरियाज में देखा जाता है, क्योंकि जब रेनफॉल होगा तो उस वाटर को जो जहाँ पर एक कॉमन आउटलेट होता है, जहाँ पे रन ऑफ जाके कलेक्ट होता है, उसको हम बोलते हैं वाटरशेड। तो इस टर्म को बेसिकली रेनफेड एरियाज में यूज़ किया जाता है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट होता है कि फिर वाटरशेड टेक्नोलॉजी और वाटर, रेन वाटर हार्वेस्टिंग में क्या डिफरेंस है। बेसिकली वाटरशेड टेक्नोलॉजी जो है वो काफ़ी ब्रॉड टर्म है जिसके अंदर हम एक एज ए कंपोनेंट के रूप में रेन वाटर हार्वेस्टिंग को यूज़ कर सकते हैं और इसमें लैंड एरिया को हम इंक्लूड करते हैं, जबकि रेन वाटर हार्वेस्टिंग में तो हम जो रूफ के ऊपर पानी है उसको भी हम इन्वॉल्व करते हैं और जो स्टोरेज करते हैं वाटर का, that is rain water harvesting. इसके अलावा हम बात करते हैं Watershed Management. अब Watershed Management का क्या मतलब हुआ, वो जो पर्टिकुलर एरिया बना है वाटरशेड का, हमें उसका मैनेजमेंट करना है। लेकिन क्यों करना है? ताकि हम वाटर को अच्छे तरीके से और मैक्सिमम अमाउंट में कंजर्व करके रख सकें। और दूसरा, क्योंकि पर्टिकुलर लैंड सरफेस के ऊपर जहाँ पर वाटरशेड बन रहा है वहाँ पर सॉइल इरोजन भी होगा। अगर ज़्यादा पानी का फ्लो बहुत ज़्यादा है तो सॉइल इरोजन भी देखने को मिलेगा। तो हमें सॉइल को और वाटर को कंजर्व करना है उस पर्टिकुलर वाटरशेड वाली जगह पे, that is watershed management. अब हम क्या कर सकते हैं सॉइल और वाटर के मैनेजमेंट के लिए, हम लैंड सरफेस पे वेजिटेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं ताकि सॉइल का कंजर्वेशन हो सके, हम सॉइल को सॉइल इरोजन से बचा सकें और अच्छे तरीके से वाटर को कंजर्व कर सकते हैं एक बेटर वे में, ताकि फार्मर्स को लॉन्ग टर्म तक इरिगेशन के लिए पानी अवेलेबल करवाया जा सके, उनकी पर्सनल यूजेस के लिए पानी जो है वो अवेलेबल करवाया जा सके और दूसरा पूरी सोसाइटी के लिए ये बेनिफिशियल होगा। नेक्स्ट आता है Types of watershed. आपको सारे वाटरशेड के Types जो हैं उनकी भी साइज ध्यान में रखनी है। वाटरशेड जो है उनको बेसिकली उनकी साइज, उनके drainage, shape, land use pattern के आधार पर क्लासीफाई किया जाता है, जिसे कि बेसिकली चार क्लासेस में डिवाइड किया जाता है: macro watershed, micro watershed, mini watershed and milli watershed. Basically होगा क्या, मैक्रो वाटरशेड हम उसे बोलेंगे जब हम एक वाटरशेड का एरिया थाउजेंड से टेन थाउजेंड हेक्टेयर को मानते हैं। अब आप सोचोगे कि ये तो बहुत बड़ा एरिया है, क्या इतना बड़ा वाटरशेड हो सकता है? तो अगर हम एक, आ, एक पॉइंट ऑफ टाइम के लिए बोलें तो हमारी जो पूरी अर्थ है वो भी एक वाटरशेड की तरह वर्क करती है कि उसमें कहीं ना कहीं से पानी आएगा, उस पर्टिकुलर पानी का एक कॉमन आउटलेट तो होगा, फिर चाहे वो एक, आ, बड़ा ओशियन हो सकता है जहाँ पर वो कॉमन, मतलब सारा पानी आकर एक कॉमन आउटलेट के थ्रू वहाँ गिरता होगा। तो एक particular time period of time पर हमारी जो पूरी अर्थ है वो भी एक वाटरशेड की तरह वर्क कर सकती है। तो इसीलिए इत बड़े नंबर को देखकर ऐसे नहीं सोचना है कि Watershed इतना बड़ा नहीं होगा। तो मैक्रो Watershed का जो एरिया होता है वो होता है thousand to ten thousand hectare, micro watershed का hundred to thousand hectare, mini watershed का ten to hundred hectare and milli watershed का वन टू टेन हेक्टेयर। ये बेसिक सा न्यू टाइप के क्वेश्चंस में पूछ लिया जाता है कि इस पर्टिकुलर Watershed का कितना एरिया होता है। नेक्स्ट आता है कि जब हम Watershed का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो क्या मेन एम्स हैं, क्या पर्पज हो सकता है, हम क्यों Watershed का मैनेजमेंट करते हैं। तो सबसे पहला तो यही है कि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर की क्वांटिटी को कंजर्व करके रखा जा सके ताकि ड्रिंकिंग और अदर इरिगेशन पर्पज़ के लिए उस वाटर को ऑफ सीजन में काम में लिया जा सके, जब बारिश की अवेलेबिलिटी नहीं हो तब उसको यूज़ किया जा सके। और नेक्स्ट है कि क्योंकि Watershed का एरिया काफ़ी बड़ा हो सकता है तो वहाँ पर सॉइल इरोजन को रोकने के लिए, सॉइल इरोजन को रिड्यूस करने के लिए हमें Watershed को अच्छे तरीके से मैनेज करना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं Objectives क्या हो सकते हैं Watershed Management के। तो रन ऑफ वाटर जो ऐसे ही बह के जा रहा है उसे हम यूजफुल पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं सबसे पहला तो। दूसरा, जो डिग्रेडेशन हो रहा है सोइल का, जो सॉइल इरोजन हो रहा है, हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं Watershed Management की हेल्प से। हम सस्टेनेबल, जो एग्रीकल्चर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट है हम उसे इम्प्रूव कर सकते हैं। हम वाटर रिसोर्सेज को जो कि Watershed से ओरिजिनेट होते हैं उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हम बाढ़ वगैरह आने से एक पर्टिकुलर स्मॉल रीजन में वो बचा सकते हैं। हम रेन वाटर का इन्फिल्ट्रे-, इन्फिल्ट्रेशन जो है, यानी कि सोइल में इन्फिल्ट्रेशन करने की कैपेसिटी को इंक्रीज कर सकते हैं इसके थ्रू। और इसका एक बेटर हम एग्जांपल बता सकते हैं कि हम जो वाटर टेबल है उसको अप कर सकते हैं। आप सभी को पता है कि अभी ज़मीन में पानी धीरे-धीरे बहुत नीचे जा रहा है, जो कि शायद आने वाले टाइम में अवेलेबल भी नहीं हो पाएगा ह्यूमन बींग्स को। तो हम Watershed Management की हेल्प से उस वाटर टेबल को अप कर सकते हैं, या फिर हम इसी, अ, अनदर लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि हम ग्राउंड वाटर को रिचार्ज कर सकते हैं जहाँ पर भी ये एप्लीकेबल होगा वहाँ पर। और इसके अलावा Watershed Management के थ्रू हम पानी को अच्छे से प्लांट्स को प्रोवाइड करा के हम टिम्बर्स, फॉडर्स और वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज को इम्प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं main components of Watershed. Watershed की बेसिकली क्या Components हो सकते हैं, तो इसके बेसिकली तीन कंपोनेंट हैं, सोइल और water conservation units, water harvesting and water management unit and alternate land use system. अब आप देख सकते हैं वाटर हार्वेस्टिंग और वाटर मैनेजमेंट है वो Watershed का एक मेन कंपोनेंट है। नेक्स्ट आते हैं वाटर रिसोर्सेज डेवलपमेंट प्लान। तो वाटर, अ, रिसोर्सेज का मतलब हुआ कि Watershed को हम किस तरीके से सस्टेनेबल डेवलपमेंट में यूज़ कर रहे हैं, कौन-कौन से ऐसे मेजर्स हैं जिनको हम सोइल और वाटर की हार्वेस्टिंग के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर बहुत स्लोपी एरिया है तो वहाँ पर हम कंटूर बंडिंग कर देते हैं जिससे कि इरोजन को कम किया जा सके। इसके अलावा हम बंड्स पे हॉर्टिकल्चर कंटूर को लगा देते हैं, कम, उसको कम किया जा सके इरोजन को। दूसरा, हम पानी को बहुत एडिक्वेट अमाउंट में यूज़ करने के लिए हम different water saving irrigation methods को यूज़ करते हैं, जैसे कि स्प्रिंकलर मेथड हो गया, ड्रिप मेथड हो गया, इन सारे मेथड्स को हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, उससे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं डिफरेंट एग्जाम्स में कि Watershed Management प्रोग्राम कौन-कौन से हैं, और बेसिक सा इनकी ईयर पूछी जाती है कि कौन सी ईयर में ये स्टार्ट हुए। तो सबसे पहला है ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम, जिसे डी पी ए पी के नाम से जाना जाता है। ये 1970-71 में स्टार्ट हुआ था और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो था कि इकोलॉजिकल बैलेंस को बना के रखा जा सके ताकि हम नेचुरल रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइजली उनका यूज़ कर सकें। नेक्स्ट है डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसे डी डी पी के नाम से जाना जाता है। ये 1977-78 में शुरू हुआ था और इसका मेन पर्पस था कि हम ड्रॉट की कंडीशन से कैसे मिटिगेट कर सकते हैं, कैसे ड्रॉट की कंडीशंस को कम करके इकोलॉजिकल बैलेंस को रिस्टोर किस तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो स्कीम है वो है national watershed development programme for rainfed agriculture. हम Rainfed_agriculture में ही बेसिकली वाटरशेड को यूज़ करते हैं और ये काफ़ी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि N W D P R A की फुल फॉर्म क्या है। Then it is national watershed development programme for rainfed agriculture. ये 1986-87 में स्टार्ट हुआ था और इसका पर्पस था कि हमें रेन वाटर को यूटिलाइज करना है, हमें उसको कंजर्व करके रखना है एरेबल और नॉन एरेबल दोनों प्रकार के भूमि के लिए, ताकि हम क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकें, हम फ्रूट फॉडर इन सब के रिसोर्सेज को यूज़ कर सकें और अप्रोप्रिएट तरीके से हम अल्टरनेट लैंड यूज सिस्टम को यूज़ कर सकें। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्कीम है control of shifting cultivation. Basically आपने शिफ्टिंग कल्टीवेशन को सुना होगा, ये हिली रीजन्स में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, जिसे हम झूम खेती के नाम से भी जानते हैं, जहाँ पर प्लांट्स को काट कर उनको जलाकर फिर वहाँ पर फार्मिंग की प्रैक्टिसेस की जाती हैं, दैट इज शिफ्टिंग कल्टीवेशन। ये बेसिकली 1986-87 से स्टार्ट हुआ था, ये जो स्कीम है कंट्रोल ऑफ शिफ्टिंग कल्टीवेशन। इसमें हिली रीजन्स में सोशल इकोनॉमिक सोशल इकोनॉमिकल कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए, इकोलॉजिकल बैलेंस को रिस्टोर करने के लिए, शिफ्टिंग कल्टीवेशन को कंट्रोल करने के लिए ये कदम उठाए गए थे।